नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
ओडिशा के पुरी में भगवान जगन्नाथ की रथयात्रा शुरू हो गई है। वे बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ तकरीबन ढाई से तीन किलोमीटर दूर गुंडीचा मंदिर जाएंगे, जो कि उनकी मौसी का घर माना जाता है। इस रथ यात्रा में तकरीबन पच्चीस लाख लोगों के आने की संभावना है। इसे गुंडीचा यात्रा भी कहते हैं। सुबह से ही पूजा और रथ यात्रा के लिए जरूरी विधान शुरू हो गए। इसके चलते सुबह चार बजे भगवान को जगाया गया। श्रृंगार के बाद आरती और खिचड़ी का भोग लगाया। मंदिर के बाहर तीनों रथों की पूजा की गई। परंपरा के चलते सबसे पहले भगवान बलभद्र का रथ रहता है। यह तकरीबन पैंतालीस फीट ऊंचा और लाल और हरे रंग का होता है। इसमें चौदह पहिए लगे होते हैं, जिसका नाम तालध्वज है। इसके पीछे देवदलन नाम का करीब चौवालीस फीट ऊंचा लाल और काले रंग का सुभद्रा का रथ होता है। इसमें बारह चक्के होते हैं। आखिरी में भगवान जगन्नाथ का रथ होता है। इसका नाम नंदी घोष है, जो कि पीले रंग का लगभग पैंतालीस फीट ऊंचा होता है। इसके रथ में सोलह पहिए होते हैं। इसे सजाने में लगभग एक हजार एक सौ मीटर कपड़ा लगता है। आज शाम तकरीबन छह बजे तक भगवान जगन्नाथ के गुंडीचा मंदिर पहुंचने की संभावना है। वहां भगवान अपने बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ सात दिन तक रुकेंगे। इसके बाद पंचांग के मुताबिक आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को यानी अट्ठाईस जून को वापस मंदिर लौटेंगे। मंदिर लौटने वाली इस यात्रा को बहुड़ा यात्रा कहा जाता है। भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा मंगलवार को देश भर में निकाली जा रही है। ओडिशा के पुरी में होने वाली रथ यात्रा के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी रथ यात्रा अहमदाबाद के जमालपुर स्थित भगवान जगन्नाथ मंदिर में होती है। गृह मंत्री अमित शाह ने सुबह जमालपुर जगन्नाथ मंदिर में परिवार समेत मंगला आरती की। अहमदाबाद में रथ यात्रा सुबह सात बजे शुरू हो गई। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल पहिंदा विधि कर रथ यात्रा की शुरुआत करी। इससे पहले सुबह साढ़े चार बजे भगवान को खिचड़ी का भोग लगा। साढ़े छह बजे भगवान की तीनों मूर्तियों को रथ में विराजमान किया गया।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।